इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। JI Lmt OD सौ मिलीग्राम Tablet SR एक मिर्गी रोधी दवा है जिसका इस्तेमाल दो स्थितियों, मिर्गी और बाइपोलर डिसऑर्डर के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में संकेतों को अवरुद्ध करके काम करता है जो मिर्गी के दौरे, यानी कि फिट बैठता है, को ट्रिगर करता है और एक अन्य तरीके से अत्यधिक मिजाज को रोकने के लिए काम करता है। JI Lmt OD सौ मिलीग्राम Tablet SR अकेले या अन्य दवाओं के साथ संयोजन में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक तय करेगा। यह तब तक धीरे धीरे बढ़ सकता है जब तक आपकी स्थिति स्थिर न हो जाए। इस दवा को काम करने में कई सप्ताह लग सकते हैं, लेकिन अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से लेना महत्वपूर्ण है। इसे लेना बंद न करें, भले ही आप ठीक महसूस करें, जब तक कि आपका डॉक्टर आपको सलाह न दे। आपको अधिक दौरे पड़ सकते हैं या आपका द्विध्रुवी विकार खराब हो सकता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में त्वचा पर चकत्ते, सिरदर्द, मतली और उल्टी, सोने में कठिनाई और चक्कर आना शामिल हैं। अधिकांश दुष्प्रभाव दूर हो जाते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आपको त्वचा पर रैशेज या छीलन दिखाई दे तो तुरंत अपने डॉक्टर को सूचित करें। इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके हो सकते हैं। लंबे समय तक इलाज से आपकी हड्डियों में कमजोरी यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस हो सकती है, जिससे हड्डी टूटने का खतरा बढ़ जाता है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किडनी या लीवर की समस्या, डिप्रेशन या आत्महत्या के विचार हैं। अपने स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताएं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि कुछ गर्भनिरोधक गोलियों सहित इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने चिकित्सक से परामर्श करें क्योंकि खुराक को समायोजित करने की आवश्यकता हो सकती है। आपको ड्राइविंग या ऐसी किसी भी चीज़ से बचना चाहिए जिसमें एकाग्रता की आवश्यकता हो यदि यह दवा आपको नींद या चक्कर आती है। आप इस दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया दे रहे हैं, इसकी जांच के लिए आपको बार बार रक्त परीक्षण की आवश्यकता हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।